नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart I T I में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि iti का पेपर अभी होने वाला है, जस्ट ही जुलाई में होने होने वाला है, तो जिसके लिए प्रिपरेशन बहुत तगड़ी होनी चाहिए। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं cnc का क्वेश्चन। जी हाँ, cnc का क्वेश्चन जो कि आप ऐसे देख रहे हैं, जिसमें टोटल cnc के बारे में क्वेश्चन रहेगा, जो कि सेकेंड ईयर वाले छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की क्लास। cnc से रिलेटेड है ये cnc के। तो आज का पहला क्वेश्चन है जो कि previous year Question में आ चुके हैं, वो क्वेश्चन है। ठीक है, ये सब previous year paper में आ चुके हैं जो हम लोग खुद दिए हैं। तो इसका पहला क्वेश्चन है, प्रोग्राम को रिवाइंड करने के लिए किस कोड का उपयोग किया जाता है? प्रोग्राम को रिवाइंड करने के लिए मतलब कि शुरू से शुरू करने के लिए हम किस कोड का प्रयोग करते हैं? आपका ऑप्शन ए है एम थर्टी तीस, आपका ऑप्शन ए है एम थर्टी एट अड़तीस, आपका ऑप्शन सी है एम चालीस फोर्टी, या फिर ऑप्शन डी है एम थर्टी थ्री उनतालीस। इसमें आपका ऑप्शन तीस एम तीस एम थर्टी राइट आंसर होगा, option A thirty eight right answer होगा, जो कि प्रोग्राम को रिवाइंड करने के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है, आइए एम फोर्टी जो है ये, चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। पार्ट प्रोग्राम में यह जी जीरो वन कोड किसके लिए है? पार्ट प्रोग्राम में जी जीरो वन किसके लिए कर, मतलब पार्ट बनाते समय हम लोग प्रोग्राम बनाते समय जी जीरो वन का कोड किस लिए करते हैं? आपका ऑप्शन ए है रेफरेंस पॉइंट पर वापस आने, ऑप्शन बी है rapid rapid traverse, option B है circular interpolation clockwise direction, या फिर ऑप्शन डी है लीनियर इंटरपोलेशन। आपका ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर होगा, लीनियर इंटरपोलेशन। ये जो रेफरेंस पॉइंट पर वापस आने के लिए है, इसका आपका कोड होगा G twenty eight. Reference point पर वापस आने के लिए कौन सा होगा? जी ट्वेंटी एट इसका कोड होगा। और बी बी नंबर ऑप्शन है रैपिड ट्रैवर्स। रैपिड ट्रैवर्स मतलब जो तेजी से जॉब को घुमाने में, स्पिंडल घुमाने के लिए तेजी से रैपिड ट्रैवर्स का उपयोग करते हैं। इसका कोड होगा G zero zero, G zero zero इसका कोड होगा। ऑप्शन सी है जो है circular interpolation clockwise direction, मतलब कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्पिंडल को चलाने के लिए, तो इसका कोड जो होगा वो होगा जी जीरो थ्री, इसका कोड होगा। ठीक है, चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। प्रोग्राम कमांड को हम किस मोड में मैनुअल रूप से इनपुट कर सकते हैं? मतलब किस मोड में हम कमांड को मैनुअल रूप से इनपुट कर सकते हैं? आपका ऑप्शन ए है ऑटो मोड, ऑप्शन बी है M D I mode, option C है एडिट मोड, या फिर ऑप्शन डी है योग मोड। इसमें आपका ऑप्शन बी राइट आंसर होगा एम डी आई मोड। ठीक है, एम डी आई मोड। अब वही आपका ऑप्शन ए जो है वो ऑटो मोड जो है वो आपका ऑटोमेटिक, मतलब कि प्रोग्राम को ऑटोमेटिक मतलब कि मैनुअल करने के लिए, उसको आदेश देने के लिए होता है, ऑटोमेटिक करने के लिए। ठीक है, जॉब जॉब आपका ऑटोमेटिक बनाएगा ऑटो मोड में। और एडिट मोड है जो है वो प्रोग्राम को एडिट करने के लिए होता है। प्रोग्राम को कैसे एडिट करेंगे हम, वो एडिट मोड में होता है। ठीक है, आप चलिए आते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन पे। cnc मशीन पर ए बी एफ का पूर्ण रूप क्या है? cnc मशीन पर ए बी एफ का पूर्ण रूप क्या है, मतलब कि ए बी एफ का फुल फॉर्म पूछा है। आपका ऑप्शन है advance bilateral feed, option B है authorised bar feed control, option C है available basic feeding machine, available basic feeding mechanism, option D है ऑटोमेटिक बार फीडिंग। आपका ऑप्शन डी राइट आंसर होगा ऑटोमेटिक बार फीडिंग। ठीक है, चलिए आते हैं पांचवें क्वेश्चन पे। सिमुलेशन से आपका क्या मतलब है, मतलब कि सिमुलेशन से आप क्या समझते हैं या क्या मतलब है, उससे क्या होता है। आपका ऑप्शन ए है कार्य ऑफसेट वैल्यू का पता लगाना, ऑप्शन बी है रिलेटेड पार्ट प्रोग्राम में एडिट करना, ऑप्शन सी है प्रोग्रामेबल डेटा की क्रॉस चेकिंग, या फिर ऑप्शन डी है टूल ज्यामिति वैल्यू का पता लगाना। आपका ऑप्शन इसमें सी राइट आंसर होगा प्रोग्रामेबल डेटा की क्रॉस चेकिंग करना, मतलब कि जो डेटा होगा प्रोग्राम का जो डेटा होगा उसका क्रॉस चेकिंग करना, मतलब दोबारा चेकिंग करना। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं कल अगली क्लास में, फिर से cnc का कुछ क्वेश्चन लाएंगे और कुछ। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं कल अगली क्लास में। धन्यवाद।